हम्, क्यों आग्या ना गोलकप्पे देखकर मूँ में पानी? हलो मैं फूरी फ्रेंज्ट, वेलकम टो कीव कोकिंग विद प्रिया थेड़े वाले भाहिया के पानी का स्वात तो हमें बहुत लगता है पर मन में कही न कहीं हाईजीन की टेंशन भी रहती है स्पेशली आज के कोविट टाइम्स में तो क्यों ना हम सेम टेश्ट घर पर आसानी से बनाए वो भी बिना किसी टाट्री के, बिना किसी कलर के बिलकुल हाईजीनिकली सेफ, फ्रेश और टेस्टी तो फ्रेंज्ट, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चटपठा तीखा पानी, खटा मीठा पानी और मसालेदार आलो तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी चटपठा तीखा पानी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप धनिया इसकी मैंने डंडी भी ले लिए है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा फ्लेवर होता है एक कप पुदीना, मैंने धनिया और पुदीना दोनों सेम कॉंटिटी में लिया है अब हम इसमें डालेंगे दो खटे कच्चे आम अगर आपके पास कच्चे आम या कैरी नहीं है तो आप अमचूर या इमली का भी यूज़ कर सकते हैं अब मैंने इसमें डाली है 6 हरी मिर्चे आप इसे कम या ज्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे आदी छोटी चमच हींग, एक छोटा चमच नमक, एक छोटा चमच काला नमक, एक चमच जीरा और 5-6 आइस क्यूब्स आइस क्यूब ज़रू डालें, इससे चटनी का कलर ग्रीन रहेगा और डालें थोड़ा सा पानी बस इतना कि ग्राइंड हो जाए अब हम इसे बारीक पीस लेंगे पुदीने में ice cubes डालना इसलिए जरूरी है क्योंकि पुदीना चटनी का color काला कर देता है अब देखी हमाई चटनी का color कितना green आया है अब हम इसे एक bowl में निकाल लेंगे सारी चटनी अच्छे से निकालने के लिए मैंने इसी mixi के jar में एक cup पानी और डालके हिला लिया है और इसे भी निकाल लिया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी और ice cubes ये पानी को बिल्कुल ठंडा कर देगी और इसके बाद हम इसमें डालेंगे करीब करीब एक cup chilled पानी अब आईए हम डाल लेते हैं इसमें सारे मसाले एक चमच चाट का मसाला आदा चमच भुना जीरा पाउडर एक चमच अमचूर पाउडर और एक नीबू का रस हम इसमें निचोड लेंगे अगर आपकी कैरी खटी ना हो तो नीबू का रस जादर निचोड लें अब हम इससे अच्छे से हिला लेंगे और इसकी consistency को चेक कर लेंगे एक बाद जरूर से taste कर लें अगर नमक कम लगे तो आप नमक add कर सकते हैं देखे कितनी सही consistency लग रही है और देखे इसका color भी कितना green आया है न और हमने इसमें कोई artificial color भी नहीं use किया है आईए अब हम इसे चान लेते हैं कि इसके सारे pulp और ratio निकल जाएं और हम एक बड़ी आसा पानी मिले एक spoon या whisk की मदद से इसे अच्छे से चान ले और देखे पानी कितना अच्छा लग रहा है अब इसमें डालें 2 टेबल स्पून बून दी इसे डालने से बिलकुल पानी बजार जैसा लगेगा तो तयार है हमारा चटाकेदार, मसालेदार, खटा और तीखा पानी तो आईए अब शुरू करते हैं खटा मीठा इमली का पानी बनाना इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए लाल इमली एक टिप है, जब भी आप बजार से इमली लाएं तो उसे फरिच में जरूर रखें अगर आप चाहते हैं, इमली का लाल कलर रीटें हो तो उसे फरिच में रखना जरूरी है एक इमली को फ्रिज में स्टोर किया गया था और दूसरी इमली को मैंने फ्रिज में स्टोर नहीं किया था तो आप दोनों के कलर में difference देख सकते हैं इस recipe के लिए हमें चाहिए 50 ग्राम लाल इमली इसे मैंने एक कप गरम पानी में बिगो दिया है साधे पानी में इमली को भीगने में 2 घंटे लग जाते हैं यहाँ पर मैंने प्रोसेस को जल्दी करने के लिए इसे गरम पानी में भीगो दिया है इमली को 15-20 मिनिट के लिए भीगने दें और जितने एक कड़ाई में हम डालेंगे 1 लीटर पानी और इसे बॉइल होने तक के लिए छोड़ देंगे अब इसमें बॉइल आने लगा है इसमें हम डालेंगे 100 ग्राम गुड इस रेसिपी में ताजा और लाल गुड यूज करने की कोशिश करें इससे पानी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा अब हम इसमें डालेंगे हमारी बिगोई होई इमली का पल्प और इसे अच्छे से बॉइल आने देंगे जब इसमें बॉइल आ जाए तो आप इसकी फ्लेम को मीडियम कर दें और इसे 10 मिनिट तक पकने के लिए छोड़ दें अब 10 मिनिट हो चुके हैं अब मैं इसमें डालोंगी 4 टेबल स्पून चीनी एक चमच सादा नमक एक चमच काला नमक एक पिंच हींकी आदा चमच भुना जीरा पाउडर आदी चमच सौट का पाउडर या जिंजर पाउडर एक पिंच दाल चीनी का पाउडर वन फोर टी स्पून काले मिर्ज पाउडर और एक चमच कश्मीरी लाल मिर्ज पाउडर अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिलाएंगे जब तक ये मसाले मिलना जाएं और देखे कश्मीरी लाल मिश पौडर से कितना अच्छा लाल कलर आया है अब हम इसे 10 मिनिट तक सिम होने के लिए छोड़ देंगे हमने लगबग इसे 20 से 22 मिनिट टोटल पकाया है और आप देखेंगे कि ये 50% reduce हो गया है अब हम गयास को बन करके इसे छान लेंगे इसमें बहुत सारे रेशे होंगे आप चाहे सीडलेस टैमरेंड यूज करें चाहे सीड्स वाली टैमरेंड यूज करें इसे छान ज़रूर लें अब इसे रूम टेंपरेचर पर आने के लिए छोड़ दें और फिर इसमें हम डालेंगे 10 बारा आइस क्यूब्स और आदा लीटर चिल्ड पानी अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लें और इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लें देखिए लग रहा है ना बिलकुल ठेले वाला खटा मीठा पानी अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मज बूंदी और हम इसे अच्छे से मिलाएंगे तो देखिए तयार है हमारा खटा मीठा इमली वाला पानी तयार है हमारे दोनों तरीके के पानी पर आलू के बिना सब अधूरा है तो आईए तयार करते हैं हमारे मसालेदार आलू इसके लिए लिए है मैंने 6 छोटे साइस के आलू इन आलू को हम छोटे-छोटे क्यूब्स में काट लेंगे वैसे तो हर जगा गोल कपों में अलग ही स्टफिंग होती है आप चाहें तो सफेद चने भी डाल सकते हैं मटर भी डाल सकते हैं छोले भी डाल सकते हैं पर आलू की तो बात ही कुछ अलग है अगर फ्रिज में उबले आलू पड़े हो तो बस दो मिनिट में स्टफिंग तयार है अब आईए आलू तयार है हम इसमें मिलाएंगे मसाले 1-4 चमच नमक 1-4 चमच काला नमक एक चुटकी हिंग आदा बड़ा चमच भुना जीरा का पाउडर आदा चमच चाट का मसाला आदी चमच कश्मीरी लाल मिर्श पाउडर और 2 टेबल स्पून धनिया अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और स्पून के पीछे के साइड की मदद से इन्हें थोड़ा थोड़ा मैश कर लेंगे हमें सारे आलों को मैश नहीं करना कुछ आलों को मैश करेंगे और कुछ को ऐसे ही रखेंगे ये टेक्शर आलों का बहुत अच्छा आता है तयार है हमारे मसालेदार आलो तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये रेसिपी अपना फीडबैक हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएं ये रेसिपी जरूर ट्राइ करें और अपने फ्रेंज और फैमली के साथ सेफली उन्जॉय करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग